नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मोतीचूर मोदक केक। ये जितना दिखने में बढ़िया है उतना ही ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। बिना अंडे बिना ओवन के बनाया गया है। काफ़ी आसानी से आप इसे घर पर बना सकते हैं। देखिए दिखने में कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही सिंपल डेकोरेशन, काफ़ी झटपट से भी बन जाएगा और खाने में भी कुछ अलग ही है। देखिए गणपति जी सभी के घर पर है, तो आप ये केक बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। ना ही अंडे का इस्तेमाल किया गया है ना ही ओवन का। तो चलिए बनाते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया बिना ओवन के, तो आज देखिए इस तरह से एक बर्तन ले लीजिए या फिर कढ़ाई ले लीजिए, इसके अंदर नमक डाल दें और एक छोटी सी रिंग रख दें और गैस को ऑन कर ले। फ्लेम बिल्कुल लो कर लीजिए, बिल्कुल धीमी आंच पर इसे ढककर आपको 10 मिनट के लिए गर्म होने देना है। जैसे हम ओवन को प्रीहीट करते हैं वैसे ही हमें इस बर्तन या फिर कढ़ाई को प्रीहीट करने रख देना है। अब यहाँ पर देखिए टिन आपको ले लेना है। अब आप कोई भी, जैसे कि कोई भी टिन ले लीजिए या फिर एक स्टील का डब्बा तो सभी के घर पे होता है, उसे ऑयल लगा लीजिए यानी कि तेल लगा लीजिए। और इसकी साइज़ का मैंने बटर पेपर कट कर दिया है, इस पर भी हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। अगर बटर पेपर नहीं है तो आप मैदा भी छिड़क सकते हैं। बैटर बनाने के लिए एक बाउल ले ले, इसके अंदर एक कटोरी तेल और आधी कटोरी दही। जो दही है वो ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए और जो तेल है कोई फ्लेवर वाला जैसे कि सरसों का तेल हो गया ऐसा ना ले, नॉर्मल वेजिटेबल ऑयल लेना है। दोनों को अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद एक पतली जाली वाली छन्नी रख दे। इसके अंदर आपको ऐड करना है एक कप मैदा। एक कप मैदा डालने के बाद आधा कप पीसी हुई चीनी, आधी चम्मच बेकिंग पाउडर, आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा। इन सभी को आपको छान लेना है। ध्यान रखिए जब भी आप कोई भी केक बनाना सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हमेशा आप छान कर ही लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं छान लिया है, छन्नी को हटा लेंगे, इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा करके दूध ऐड करेंगे और मिक्स करते जाएँगे। तो यहाँ पर जो दूध है ना, मैंने उसे पहले से ही उबाल कर बाहर रख कर ही ठंडा कर लिया था, यानी रूम टेम्परेचर वाला दूध आपको लेना है। उसके बाद देखिए जो केक का बैटर होता है ना, वो ना ही ज़्यादा गाढ़ा होता है ना ही ज़्यादा पतला होता है, तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके बैचेस में दूध को ऐड कीजिएगा। देखिए रिबन कंसिस्टेंसी वाला होना चाहिए, जैसे रिबन होती है ना बस वैसे, या फिर बैटर के अंदर आप 8 नंबर लिख के देखिए, अगर इस तरह से हो रहा है ना यानी सही है। अब 1 से 2 ड्रॉप हम वेनिला एसेंस के डाल देंगे, अगर है तो डालें वरना कोई बात नहीं, अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर ना टोटल मैंने इसके अंदर आधा कप दूध का इस्तेमाल किया गया है।
अगर थोड़ा ज़्यादा भी लगता है, ऊपर नीचे हो सकता है तो आप चेक कर लीजिएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया, इस तरह से कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब टिन के अंदर ये बैटर को डाल देंगे और टैप टैप कर लेंगे। इस बर्तन को या फिर आपने अगर कढ़ाई रखी है, उसे 10 मिनट हो गए होंगे गर्म होते हुए तो ये टिन को रख देना है। ढककर बिल्कुल धीमी आंच पर, बिल्कुल लो फ्लेम पर 30 से 35 मिनट के लिए बेक करना है। बिल्कुल लो फ्लेम, नहीं तो केक नीचे से जल सकता है। जब तक ये पक रहा है ना, मोदक बना लेते हैं कि मोतीचूर बढ़िया से मोदक है। उसके लिए देखिए एक बर्तन ले लीजिए, इसके अंदर आपको डाल देना है दो कटोरी बेसन, आधी छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर या आप बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा येलो फ़ूड कलर डाल देंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। तो यहाँ पर आप ऑरेंज फ़ूड कलर भी डाल सकते हैं अगर आपको ऑरेंज कलर के बनाने। देखिए मोतीचूर दो तरीके के होते हैं, एक ऑरेंज होते हैं और एक येलो होते हैं। इस तरह से गाढ़ा बैटर होना चाहिए। अब मैंने पहले से ही ना तेल गरम करने रख दिया था। अच्छे गरम तेल में जो ये हमने गोल बनाना, इस तरह से छोटे छोटे जैसे हम पकौड़े डालते हैं ना, बस इसी तरह से छोटे छोटे डाल दीजिए और इसे आपको फ्राई कर लेना, यानी कि तल लेना है। ये हल्के से क्रिस्पी हो जाए, ऊपर से अच्छे से ये पक जाए, सुनहरा कलर आ जाए, तब तक आपको इसे तल लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छा सुनहरा हो गए हैं, देख सकते हैं कहीं से कच्चे भी नहीं, तो बस इसे हम निकाल लेंगे। और शेप वेप की आपको कोई टेंशन नहीं लेनी है, बस हाथों में आपने लिया और तेल में इस तरह से छोड़ते जाएं। वैसे भी हम इसे पीसने वाले हैं और ये बहुत ही आसान वाले हैं मोतीचूर मोदक। वैसे तो मोतीचूर लड्डू हो या मोदक हो, पहले हमें बूंदी बनानी पड़ती है, उसके बाद वो बनते, पर ये झटपट वाले हैं जो इतने टेस्टी लगते हैं ना, आप मिठाई के तौर पर भी, प्रसाद के तौर पर भी आप इसे चढ़ा सकते हैं। अभी जैसे आपने तल लिए तो इसे बाहर रख कर ठंडा कर लीजिए। ठंडा हो जाए ना, उसके बाद इस तरह से टुकड़े कर लीजिए, क्योंकि देखिए गरम गरम आपको भी लग सकता है। अच्छे से ठंडा होने दीजिए, फिर इसके टुकड़े कर लीजिए। अब इन टुकड़ों को मिक्सर जार में डालकर ढककर इसे आपको दरदरा पीसना है, यानी कि मिक्सर को थोड़ा चलाए फिर बंद करें, थोड़ा चलाए, पल्स मोड में आपको इसे पीसना है। देखिए फिर इसे निकाल लीजिए। इस तरह से होना चाहिए, ज़्यादा पाउडर नहीं कीजिएगा, दरदरा ही होना चाहिए। चाशनी बनाने के लिए सबसे पहले हम डाल देंगे एक कटोरी चीनी और उसी कटोरी से एक कटोरी पानी। अब हम गैस को ऑन करेंगे और ये हमें पकानी है। तो यहाँ पर चाशनी, ये जो मोतीचूर के मोदक है ना, ना ही एक तार वाली चाहिए ना ही दो तार वाली। बस चीनी को सबसे पहले पानी के अंदर जैसे ही वो घुल जाए ना, फिर इसे एक मिनट तक और पका लीजिए। बस ये हल्की सी चिपचिपी होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं पकाइएगा। अब इसके अंदर हम डाल देंगे येलो फूड कलर। अगर आपने उस वक्त ऑरेंज डाला है तो इसमें भी आपको ऑरेंज ही डालना पड़ेगा। एक चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर डाल दीजिए और अच्छे से मिला लीजिए। अभी जो हमने दरदरा पीस के रखा था ना, बस ये आपको डाल देना है अच्छे से मिलाते हुए।
दो से तीन मिनट के लिए पकाना है। और ये बहुत ही आसानी से अच्छे से बनते हैं और इतने टेस्टी लगते हैं ना। देखिए दो से तीन मिनट हो गए तो गैस को बंद कर लीजिए और इसे एक प्लेट में निकाल लीजिए और इसे हल्का सा ठंडा होने दीजिए। अगर आपको लगता है कि आप ऐसे छू पा रहे हैं तो बस इस तरह से सांचा ले लीजिए, मोदक बनाने का यानी मोल्ड ले लीजिए और उसकी मदद से देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा ये मिश्रण डालकर ये बहुत ही आसानी से मोदक का शेप आ जाता है। आप इसे हाथों से भी बना सकते हैं, हाथों से भी काफ़ी आसानी से बन जाता है। पर देखिए क्यों यहाँ केक बनाना है तो अच्छी फिनिशिंग चाहिए, इसलिए ना मैंने ये सांचे यानी मोल्ड का इस्तेमाल किया। इसमें क्या होता है ना कि एक जैसे बनते हैं, एक एक जितने बनते हैं, तो उससे जब हम केक में ऊपर रखें या कुछ डिज़ाइन करें ना तो सब एक जैसा अच्छा लगता है। पर आप चाहें तो हाथों से भी कर सकते हैं, हाथों से छोटे छोटे बना लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी तरह से मैं ये सारे मोदक बना लूँगी। और ये थोड़ा सा मिश्रण हमने साइड में रख दिया, ये मोदक हमने थोड़े बनाए और थोड़ा सा मिश्रण मैंने ऐसे ही रख दिया। हम केक के ऊपर और अंदर भी ऐड करेंगे। यहाँ पर लगभग 30 से 35 मिनट हो गए, केक अच्छे से बेक हो गया है। पाँच मिनट ऊपर नीचे हो सकते हैं, डिपेंड करते हैं आपके जो आपने बर्तन रखा है और गैस के ऊपर। तो चेक करते रहिएगा बीच बीच में, टूथपिक डालकर कहीं से कच्चा तो नहीं, और इसे बाहर रखकर ठंडा होने दे, गरम गरम निकालने की कोशिश ना करें। जब तक वो ठंडा हो रहा है ना, व्हिपिंग क्रीम को व्हिप कर लेते। देख सकते हैं मैंने बेकर्स व्हिप की एक क्लासिक व्हिपिंग क्रीम ली है, आप और कोई कंपनी की भी ले सकते हैं। ये मैंने दो कप जितनी ली है। और जब भी आप केक बनाना तो वैसे तो हम इसे फ्रिज में रखते हैं, तो एक घंटे पहले ही आप इसे फ्रीज़र में से निकाल कर बाहर रख दीजिए। अब इसे हमें व्हिप करना है तो आप इसे इलेक्ट्रिक बीटर से भी कर सकते हैं और ब्लेंडर से भी कर सकते हैं। देखिए इलेक्ट्रिक बीटर सभी के घर पे अवेलेबल नहीं होता है, उससे क्या थोड़ा सा जल्दी से हो जाता है और ब्लेंडर से थोड़ा सा वक्त लगता है, पर हो तो दोनों से ही जाता है। तो आज इसलिए मैंने आपको ब्लेंडर से ही बताया। ब्लेंडर से दो कप करने में तकरीबन आठ से दस मिनट लगेंगे। बस इस तरह से स्टिफ पिक्स आने तक, यानी कि ब्लेंडर से ही चिपक जाए इस तरह से करनी है। अब ये जो हमने व्हिपिंग क्रीम करके रखी ना, इसमें से आधी हम एक और बाउल में निकाल लेंगे और आधी को हम उसी में ही रहने देंगे। तो ये जो हमने दूसरे बाउल में निकाली ना, इसमें हमें ऐड कर देना है येलो फ़ूड जेल कलर। देख सकते हैं ये येलो फ़ूड जेल कलर इसलिए क्योंकि देखिए हमने मोतीचूर के जो मोदक बनाए वो भी येलो है, तो मैं थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए अच्छा कर रही हूँ, आगे बताती जाऊँगी कैसे कैसे किया है। देखिए येलो फ़ूड जेल कलर डाल दीजिए और अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। तकरीबन तीन से चार ड्रॉप आपको डालने पड़ेंगे और इस तरह से देखिए ये येलो कलर की व्हिपिंग क्रीम हो जाएगी। बस अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि सारी व्हिपिंग क्रीम में ये येलो कलर बहुत ही अच्छे से हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और ये जो केक है ना वो भी ठंडा हो गया। तो बस इसे हम इस तरह से निकाल लेंगे। गरम गरम निकालेंगे तो कभी नहीं भी निकलता है या फिर टूट भी सकता है, इस बात का अच्छे से ध्यान रखें। अगर आपने बटर पेपर लगाया तो वो भी निकाल ले और इस तरह से हम देखिए केक को दो लेयर में कट कर लेंगे। आप देख सकते हैं जैसे मैं इसे कट कर रही हूँ कितना स्पंजी बना है।
तो आप चाहे तो दो या तीन लेयर भी कट कर सकते हैं। देख सकते हैं कितना जालीदार बना है। उसके बाद कटोरी में ना मैंने एक कटोरी पानी ले लिया था, उसके अंदर दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी यानी पाउडर शुगर मिला लिया। और ये जो इसे कहते हैं शुगर सिरप, इसे हम पूरी लेयर में अच्छे से डालेंगे। शुगर सिरप डालने से क्या होता है ना, लंबे समय तक केक है ना एकदम मॉइस्ट रहता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। अब ये जो बची हुई वाइट कलर की विपिंग क्रीम थी ना, उसको हम देखिए इस तरह से लेयर पे लगाएँगे। और उसके बाद जैसे कि मैंने आपको कहा कि जब हम मोदक बना रहे थे तो मैंने थोड़ा सा मिश्रण बचा के रखा था, तो ये जो मिश्रण है ना इस तरह से डालेंगे। इससे क्या होगा ना, ताकि जब आप इसे खाएँगे तो इतना टेस्टी लगता है ना, अंदर तक एक केक में स्वाद आता है, लगता है रियल में कि ये मोतीचूर मोदक केक है। अब ये जो दूसरी लेयर है हम वो भी रख देंगे और इसके ऊपर भी हम अच्छे से शुगर सिरप लगाएँगे। शुगर सिरप ज़रूर ऐड कीजिएगा। आप दो से तीन लेयर भी कर सकते हैं केक की। और थोड़ा सा विपिंग क्रीम से देख सकते हैं केक को मैंने कवर कर लिया, पूरा नहीं किया, बस थोड़ा सा ही किया है। उसके बाद जो हमने येलो कलर की विपिंग क्रीम करके रखी थी ना, उसे मैंने एक पाइपिंग बैग में डाल दिया है। नोज़ल नहीं डाली, सिर्फ पाइपिंग बैग में डालकर छोटा सा होल कर लिया, कट कर लिया है कॉर्नर उसका। और बस इस तरह से विपिंग क्रीम डालकर इसे हम अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने कॉर्न में से क्यों फिल किया, यानी कि पाइपिंग बैग में। इससे क्या होता है ना, पूरे केक पे आसानी से लग जाती है विपिंग क्रीम, तो आप भी इसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरे केक को मैंने अच्छे से इस स्क्रेपर की मदद से फिनिशिंग दे दी। अब बची हुई जो वाइट कलर की विपिंग क्रीम थी ना, उसे मैंने पाइपिंग बैग में डालकर एक नोज़ल डाल दी, जिससे हम फ्लावर बनाते हैं। उसे मैंने छोटे छोटे इस तरह से फ्लावर्स बना ली और फ्लावर्स एक बनाया, उसके बाद है ना थोड़ी सी जगह रखी, फिर दूसरा फ्लावर बनाया ताकि हम उसकी जगह पर ये मोदक रख सके। देख सकते हैं कितने छोटे छोटे और प्यारे मोदक लग रहे हैं। और ये देखिए केक के ऊपर रखना था ना, इसलिए मैंने एक जैसे ही बनाया है सांचे की मदद से। अभी जो वाइट कलर के फ्लावर्स है ना, उस पर देख सकते हैं मैंने ये छोटे छोटे एडिबल बॉल्स रख दिए जिसे आप खा सकते हैं। और ये जो थोड़ा सा बचा था ना मिश्रण मोदक का, मैंने वो बीच में रख दिया और ये केक तैयार। आप इसे शीट में भी रख सकते हैं और इस तरह से प्लेट में भी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्पंजी, बिना अंडे बिना ओवन के ये मोतीचूर मोदक केक बनकर तैयार है, जो इतना टेस्टी लगता है ना, आपने देखा ही बिना किसी चीज़ के भी आप इसे काफ़ी आसानी से बना सकते हैं। घर पर तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।